गरीब की होली। ये कहानी माधव के परिवार की है, जो अपनी बेटी गुड़िया के साथ रहता था। गुड़िया की माँ इस दुनिया में नहीं थी, लेकिन उसके पिता माधव ने गुड़िया को कभी उसकी माँ की कमी महसूस नहीं होने दी।
गुड़िया, मैं काम पर जा रहा हूँ, तुम घर पर ही रहना।
पिताजी, कुछ ही दिनों में होली आने वाली है। आप आज आते समय मेरे लिए रंग और पिचकारी लाना।
ठीक है मेरी बच्ची, ले आऊंगा तेरे लिए मैं रंग और पिचकारी। अच्छा, अब मैं चलता हूँ।
और माधव काम के लिए घर से निकल जाता है, लेकिन माधव के दिमाग में बहुत सी बातें चल रही थी।
गुड़िया को तो बोल दिया कि रंग और पिचकारी ले आऊंगा, लेकिन उसको क्या पता कि मेरी नौकरी चली गई है। उसको बताऊं भी तो कैसे बताऊं कि अभी मेरे पास कोई काम नहीं है, मुझे फैक्ट्री से निकाल दिया है। जो पैसे रखे थे अब वो भी खत्म हो गए हैं। अगर ऐसे ही काम नहीं मिला तो हम क्या खाएंगे? हे भगवान, आज कैसे भी कुछ काम मिल जाए तो मैं अपनी बच्ची गुड़िया को रंग और पिचकारी दिला दूं।
माधव जिस फैक्ट्री में काम करता था, उस फैक्ट्री के मालिक ने उसे नौकरी से निकाल दिया था, लेकिन ये बात माधव ने गुड़िया को नहीं बताई थी और ना ही वो उसे बताना चाहता था। जाते जाते माधव एक मिठाई की दुकान पर जाता है।
साहब, मुझे काम की जरूरत है। अगर आप मुझे अपनी दुकान पर कुछ काम दे दें तो मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा।
हमें दुकान पर अभी किसी की जरूरत नहीं है, तुम जाओ यहाँ से। माधव अपने दोनों हाथ जोड़कर दुकान के मालिक से बोलता है,
मालिक, मैं दुकान में बर्तनों की सफाई कर लूंगा। आप जो बोलोगे वो सब कर लूंगा, बस मुझे काम पर रख लीजिए।
अरे भाई, अजीब आदमी हो तुम। हम बोल रहे हैं कि हमें जरूरत नहीं है, फिर भी हमारे गले पड़ रहे हो। चलो निकलो यहाँ से। माधव अपनी भरी हुई आंखों से दुकान के बाहर से निकल जाता है। ऐसे ही पूरा दिन बीत जाता है, लेकिन अभी तक उसे कोई काम नहीं मिला था।
सुबह से शाम हो गई है और कहीं कोई काम नहीं मिला। क्या बोलूंगा गुड़िया को जाकर कि तेरा बाप इस लायक भी नहीं कि उसके लिए रंग और पिचकारी ले सके। गुड़िया की माँ, मुझे माफ कर देना, मैं गुड़िया की छोटी छोटी जरूरतें भी पूरी नहीं कर पा रहा हूँ।
माधव घर पहुंच जाता है तो गुड़िया अपने पिता का इंतजार कर रही थी और अपने पिता को देखते ही वो खुशी से बोलती है,
पिताजी, आप आ गए, मैं आपका ही इंतजार कर रही थी।
बेटा, मैं आज तुम्हारे लिए कुछ नहीं ला पाया। इस समय रंग और पिचकारी वाली दुकानें भी बंद हो गई थी। कल पक्का ले आऊंगा।
कोई बात नहीं पिताजी, आप कल ले आना। क्या हुआ पिताजी, आप बहुत थके थके लग रहे हो।
कुछ नहीं बेटा, आज बस तबीयत खराब सी लग रही है।
ठीक है पिताजी, आप जल्दी से खाना खाकर आराम कर लीजिए।
माधव गुड़िया को खाना खिलाता है और फिर वो सो जाते हैं। अगले दिन माधव फिर से घर से काम के लिए निकलने लगता है।
अभी गुड़िया सोई हुई है, अभी काम के लिए निकल जाता हूँ। न जाने आज काम मिलेगा या नहीं। हे माता रानी, आज मुझे कुछ काम मिल जाए ताकि मैं अपनी गुड़िया को रंग और पिचकारी ला सकूं। मैं अपनी बेटी से और झूठ नहीं बोल सकता।
गुड़िया अपने पिताजी के अकेले बड़बड़ाने से उठ जाती है और उनकी सारी बातें सुन लेती है। फिर भी वो बिना कुछ कहे आंखें बंद करके लेटी रहती है और माधव भी काम की तलाश में निकल जाता है। पिताजी के जाने के बाद गुड़िया उठती है।
पिताजी ने मुझे बताया नहीं कि वो फैक्ट्री में नहीं जाते। क्या पिताजी को काम से निकाल दिया है? इसलिए पिताजी कुछ दिनों से परेशान रहते हैं और रात को खाना भी नहीं खाया।
गुड़िया माता रानी की तस्वीर के सामने हाथ जोड़कर खड़ी हो जाती है।
हे माता रानी, आप मेरे पिता की मदद करो, उनको कोई काम दिला दो। मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, आप बस मेरे पिताजी को खुश रखना और उनकी मदद करना।
उधर माधव एक दुकान पर जाता है और उस दुकान पर उसे कुछ काम मिल जाता है। देखो, ये सारा सामान गाड़ी में लोड करना है, काम होते ही तुम्हें पैसे मिल जाएंगे। माधव बहुत खुश हो गया था। बड़ी मुश्किल से आज उसे काम मिला था। शाम तक काम करके दुकान का मालिक माधव को पैसे दे देता है और माधव रास्ते में जाते जाते सोच ही रहा था।
गुड़िया के लिए रंग और पिचकारी ले लेता हूँ, वो बहुत खुश होगी, कितने दिनों से बोल रही थी। और कुछ खाने के लिए कुछ सामान भी ले लेता हूँ।
इसी बीच एक औरत अपने रोते हुए बच्चे को लेकर आ रही थी। सुनिए, मुझे कुछ पैसे चाहिए, मेरा बच्चा बहुत बीमार है और मेरे पास पैसे भी नहीं है। भगवान आपके बच्चे को सारी खुशियां दे, इस माँ की मदद करो, मेरे बच्चे को बचा लो। माधव मन ही मन में सोचता है,
मेरे पास तो बस यही पैसे हैं, मुझे अपनी बेटी के लिए सामान लेना है और मैं ये पैसे इनको नहीं दे सकता। इसको तो कोई भी पैसे दे देगा।
लेकिन ये सोचते ही उसके मन में न जाने क्या आता है और माधव अपनी जेब से पैसे निकालता है और उस औरत को दे देता है।
ये लो कुछ रुपए और जल्दी जाकर अपने बच्चे के लिए दवाई ले लो। मुझसे ज्यादा तुम्हें इन पैसों की जरूरत है।
आपका बहुत धन्यवाद, भगवान तुम्हें हमेशा खुश रखे। और वो माधव से पैसे लेकर चली जाती है। माधव आज फिर खाली हाथ घर लौट रहा था।
मुझे माफ कर देना मेरी बच्ची, आज मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं लाया।
जब माधव घर जाकर देखता है तो घर के बाहर एक गाड़ी खड़ी थी और अंदर गुड़िया घर में किसी से बातें कर रही थी।
ये गाड़ी तो फैक्ट्री के मालिक की लग रही है, लेकिन ये हमारे घर।
माधव अंदर जाकर देखता है तो माधव जहां काम करता था उस फैक्ट्री का मालिक वहां आया था।
मालिक आप यहाँ? देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला है कि मैंने कुछ नहीं किया।
मुझे सब पता चल गया है कि तुमने कुछ नहीं किया, इसलिए तो आज मैं यहाँ आया हूँ तुमसे माफी मांगने। ये होली का कुछ सामान देने आया था। कल होली है तो तुम्हारे परिवार के लिए ये कुछ मिठाई और कुछ रंग है। और जिसने फैक्ट्री में चोरी की थी वो पकड़ा गया। हमें माफ कर दो, उस दिन घटिया मोहन की वजह से मैंने तुम्हें काम से निकाल दिया और तुम्हें चोर समझा, लेकिन तुम्हारे जाने के बाद कल उसने फिर चोरी करने की कोशिश की तो मैंने उसे पकड़ लिया। मैं चाहता हूँ कि तुम होली के बाद फिर से काम पर आ जाओ।
शुक्रिया मालिक, आप मेरे घर पर आए और मुझे फिर से काम पर रखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मुझे पूरा विश्वास था कि जो काम मैंने किया ही नहीं, भगवान उसकी सजा मुझे कभी नहीं देंगे।
आज तुम्हारी वजह से ही वो लालची इंसान पकड़ा गया। और फिर मालिक वहां से चला जाता है। अगले दिन होली का दिन था और भगवान ने होली से पहले सब ठीक कर दिया था।
पिताजी देखो ना, माता रानी ने सब ठीक कर दिया और हमारे लिए कितना कुछ भेजा है। अब हम कल मिलकर होली मनाएंगे। मुझे तो ये रंग बिरंगे रंग देखकर अभी से पिचकारी चलाने का मन हो रहा है।
बेटा चलो अभी जल्दी से सो जाओ, सुबह उठकर होली खेलना, ये सब तुम्हारे लिए ही तो है।
अगली सुबह गुड़िया जल्दी उठ जाती है। कुछ ही देर में मोहल्ले के बच्चे रंग पिचकारी लेकर गुड़िया के घर आते हैं। बुरा न मानो, होली है। सब हंसते हुए गुड़िया को रंग लगाते हैं। <laughs> गुड़िया भी सब बच्चों को रंग लगाती है और अपने पिताजी को भी रंग लगाती है। फिर वह सभी बच्चों के साथ मिलकर होली खेलते हैं। ये कहानी शांति नाम की एक महिला की है जो नदी के किनारे बसे एक गांव में रहती थी और वो हर रोज नदी में से जो मछलियां पकड़ती थी उसे बाजार में ले जाकर बेचा करती थी। शांति घर में अकेली रहती थी। उसकी शादी को 20 साल हो गए थे। पति की मृत्यु होने के बाद शांति बिल्कुल अकेली हो गई थी। बिना पति और बच्चों के शांति अकेले ही अपना जीवन काट रही थी। हर रोज सुबह सुबह उठकर शांति मछलियां पकड़ने चली जाती थी और उन मछलियों को पकड़कर वो बाजार लेकर जाया करती थी और उनको जो कुछ भी बेचकर मिलता था उसी से उसका घर चलता था। एक दिन की बात है, शांति सोकर उठती है। अरे बाप रे, आज तो लेट हो गई हूँ, सूरज भी सर पर चढ़ाया है। अब तक तो सब लोग मछलियां पकड़कर बाजार चले गए होंगे। शांति एक बाल्टी और मछली पकड़ने का जाल उठाती है और वो नदी की ओर चल पड़ती है। जब वो नदी के किनारे जाती है, बाकी लोग मछलियां पकड़कर आ रहे थे। यहीं जाल बिछा देती हूँ। और शांति नदी में जाल फेंकती है। एक आदमी अपनी नाव में मछलियां पकड़ रहा था।
अरे किनारे पर ही जाल बिछाती रहती हो, यहाँ कहाँ मछलियां मिलेंगी। थोड़ा पानी के अंदर आओ तब बड़ी मछलियां जाल में फंसेंगी।
अब मैं कहाँ पानी में जाऊं और मेरे पास तो नाव भी नहीं है। किनारे में जो भी मछलियां मिलती हैं बस उसी से मैं काम चला लूंगी। और शांति जाल को पानी में फेंकती है। थोड़ी देर में ही जाल थोड़ा सा भारी हो जाता है। जैसे ही शांति जाल खींचती है तो जाल में कूड़ा फंसा हुआ था। हे भगवान, ये क्या, पूरी दुनिया भर का कूड़ा मेरे जाल में फंसा है। तभी वो आदमी अपनी नाव में बैठा शांति को देख रहा था।
<laughs> नदी के किनारे मछली पकड़ोगी तो कूड़ा कचरा ही मिलेगा। अब बड़ी मछलियां किनारे पर तो आएंगी नहीं। मेरी बात मानो तो एक नाव खरीद लो, जिसकी वजह से मछलियां तो पकड़ पाओगी।
शांति सोचती है, अगर इतने पैसे होते तो नाव ले लेती। अब ना ही मेरे पास पैसे हैं और ना ही इतनी जान कि पानी के अंदर जाकर मछली पकड़ सकूं। लोगों को तो बस बातें बनानी आती है। शांति फिर से जाल नदी में डालती है और इस बार कुछ छोटी छोटी मछलियां जाल में फंस जाती हैं। हे गणपति बाप्पा, आज भी फिर यही छोटी छोटी मछलियां हाथ लगी हैं। यही लेकर बाजार चली जाती हूँ, नहीं तो सारे ग्राहक चले जाएंगे। वैसे भी दोपहर होने वाली है।
बप्पा को क्यों बोल रही हो, पानी के आगे तो जाती नहीं कभी। किनारे पर बैठकर बड़ी मछलियों का इंतजार करोगी तो ऐसी ही मछलियां मिलेंगी।
लोगों की बातें सुन सुनकर शांति को गुस्सा आ रहा था। आप अपना काम करो ना, जब देखो दूसरों के काम में टांग अड़ाते रहते हो।
भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा। मुझे क्या है, जो मन करे वो करती रहो। आई बड़ी।
है। सबकी दुकानों में बड़ी बड़ी मछलियां थी, सिर्फ शांति की टोकरी में छोटी मछलियां दिख रही थी, इसलिए सब लोग शांति की मछलियां छोड़कर दूसरों की मछलियां खरीद रहे थे। तभी एक औरत शांति के पास आती है। कैसी दे रही हो मछलियां? 150 रुपए किलो। अरे इतनी छोटी छोटी मछलियां हैं और वो भी इतनी महंगी। देखिए 50 रुपए की दे दीजिए। अब तो बाजार भी खाली हो गया है, आपसे कौन लेगा अब ये। इनको नहीं बेचूंगी तो ये भी पड़ी पड़ी खराब हो जाएगी। शांति भी मान जाती है, चलो ठीक है ले लो। और शांति सारी मछलियां 50 रुपए में उस औरत को बेच देती है और वहां से शांति घर वापस आ जाती। रास्ते में आते आते वो एक छोटी लड़की को देखती है जो जोर जोर से चिल्लाते हुए भाग रही थी। बचाओ बचाओ, कोई मेरी मदद करो। <laughs> शांति देखती है कि लड़की के पीछे एक आवारा कुत्ता भाग रहा था। शांति जैसे ही कुत्ते को देखती है वो अपने आसपास पड़े कुछ बड़े से पत्थर उठाती है। शांति जोर से पत्थर कुत्ते को मारती है और वो कुत्ता डरकर भाग जाता है। लेकिन वो लड़की बहुत घबराई हुई थी। बस बस, तुम डरो नहीं, वो कुत्ता भाग गया है। तुम्हारा नाम क्या है बेटा? मेरा नाम सपना है। तुम ये बताओ, तुम अकेली यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हारा घर कहाँ पर है और तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं? शांति की बात सुनकर वो बच्ची और रोने लगती है। मेरा कोई भी नहीं है।
<laughs> मेरे माता पिता को भगवान ने अपने पास बुला लिया है। बच्चे की बात सुनकर शांति को बहुत दुख हुआ। अरे मेरी बच्ची, तुम रो मत, चलो मेरे साथ मेरे घर चलते हैं, मैं तुम्हें खाना खिलाती हूँ, तुम्हें भूख लगी होगी ना। और शांति उस बच्ची को अपने घर ले जाती है और उसको खाना खिलाती है। आज से तुम मेरे साथ मेरे घर में ही रहोगी, मैं घर में अकेली रहती हूँ और अभी गणपति बप्पा ने हम दोनों को मिला दिया है, अब हम साथ में रहेंगे। और वो दोनों साथ में रहने लगते हैं। अगले दिन शांति मछली पकड़ने के लिए जाने लगती है। बेटा, मैं मछलियाँ पकड़ने नदी के किनारे पर जा रही हूँ, तुम यहीं घर पर रहना, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगी। मैं भी आपके साथ चलूं मछली पकड़ने, मैंने कभी मछली नहीं पकड़ी। अच्छा तो चलो, आज मैं तुम्हें मछली दिखाती हूँ। और वो दोनों नदी के किनारे जाते हैं। वहाँ और भी बहुत से लोग मछलियाँ पकड़ने आए थे। हम नदी के किनारे ही मछलियाँ पकड़ेंगे। और शांति जाल को पानी में फेंकती है। माँ, इसमें कितनी मछलियाँ आ सकती है एक समय में? बेटा, हम नदी के किनारे से मछलियाँ पकड़ते हैं, इसलिए ज्यादा मछली नहीं पकड़ पाते। बस बप्पा की कृपा से मुझे यही कुछ छोटी मोटी मछलियाँ मिल जाती हैं, उसी को बेचकर घर का चूल्हा जलता है। हे गणपति बप्पा, आज बड़ी बड़ी मछलियाँ हमारे जाल में फंसा दो ना। ऐसे सपना गणपति बप्पा से प्रार्थना करती है। तभी अरे, जाल भारी हो गया है, लगता है कुछ मछलियाँ जाल में फंस गई है। सपना भी जाल खींचने में अपनी माँ की मदद करती है और बहुत मुश्किल से वो दोनों जाल खींचते हैं। जाल में एक बहुत ही बड़ी और सुनहरे रंग की मछली फंसी थी। अरे माँ, देखो कितनी सुंदर मछली है। ये देखकर सपना और शांति बहुत खुश होते हैं। ये मछली तो बहुत कीमती है। और वो दोनों उस मछली को बाजार में बेचने जाते हैं। जब वो दोनों सुनहरी मछली को लेकर बाजार जाते हैं तो लोगों की भीड़ शांति और सपना के पीछे पीछे चल रही थी और सब उस सुनहरी मछली की बातें कर रहे थे।
अरे ये तो बहुत कीमती मछली है, आप इस मछली को लेकर मेरे साथ बड़ी मंडी चलो।
और वो उस मछली को बड़ी मंडी में ले जाते हैं। वहां बहुत से लोग उस मछली को खरीदना चाहते थे।
3 लाख है, कोई इससे ज्यादा बोली लगा सके जो?
4 लाख, पूरे 5 लाख। इस तरह शांति और सपना को उस सुनहरी मछली के 5 लाख कीमत मिलती है। घर आकर वो दोनों गणपति बप्पा का धन्यवाद करते हैं और शांति सपना से कहती है, बेटा ये सब कुछ जो भी हुआ है ये सब मुझे तेरे नसीब से मिला है। आज से पहले मुझे कभी बड़ी मछलियां तक नहीं मिलती थी, लेकिन तुम्हारे आने से इतनी बड़ी और वो भी सुनहरे रंग की मछली मिली जिसकी कीमत भी बहुत ज्यादा थी। अब इन पैसों से मैं तुझे स्कूल भेजूंगी और तेरे लिए वो सब चीजें लाऊंगी जो तुझे आज तक नहीं मिली। सपना शांति के गले लग जाती है। सपना भी आज बहुत खुश थी। उसे शांति ने एक माँ का प्यार दिया और फिर उन पैसों से शांति गांव में घर लेती है और सपना को स्कूल में पढ़ने भेजती है।